नमस्कार, स्वागत है आपका प्यार से चैनल Techby SP में। दोस्तों, राजस्थान के संविदा कर्मियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल के सामने आ चुकी है। फाइनली आप सबकी इंतजार की घड़ी खत्म हो चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ने जो आदेश दिया था इकतीस मार्च तक संविदा कर्मियों का नियमितीकरण आदेश जारी हो जाना चाहिए, उस पे जो है सुप्रीम कोर्ट की फैसला को मानते हुए भजनलाल शर्मा जी ने बहुत बड़ा एक्शन लिया है आप सभी संविदा कर्मियों के नियमितीकरण को लेकर। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरा छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर मेरे वीडियो पे आप नए हैं तो चैनल को लाइक करके, सब्सक्राइब करके और वीडियो पसंद आए तो दबा करके शेयर भी कर दीजिएगा। तो प्यारे साथियों, राजस्थान में संविदा पर कार्य कर रहे सभी संविदा कर्मियों के लिए माननीय भजन लाल शर्मा जी ने बहुत बड़ी खुशखबरी दे दिया है। फाइनली उन्होंने परमानेंट लेटर जारी कर दिया है, यानी राजस्थान के संविदा कर्मियों का परमानेंट लेटर जारी हो चुका है। भजन लाल शर्मा जी ने इसका भी खुलासा करते हुए कहा है कि राजस्थान में संविदा पर कार्य कर रहे सभी संविदा कर्मियों को जो है सुप्रीम कोर्ट का फैसला मानते हुए नियमितीकरण आदेश जारी कर दिया गया है। एक लाख संविदा कर्मियों की लिस्ट तैयार कर ली गई है, यानी राजस्थान के एक लाख ऐसे संविदा कर्मी हैं जो सरकारी कर्मचारी का दर्जा पाने वाले हैं। तो प्यारे साथियों, ये बहुत खुशी की बात है कि आप सभी संविदा कर्मियों के हित में माननीय भजन लाल शर्मा जी बहुत बड़ा फैसला ले लिए हैं। और रही बात दस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस संविदा कर्मियों का नियुक्ति लेटर कब देखने को मिलेगा, तो मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि दस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस संविदा कर्मियों का नियुक्ति लेटर जो है आज शाम से लेकर के कल शाम तक आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। यानी आप सभी को जो है नियुक्ति लेटर दे दिया जाएगा, जो पहले माननीय गहलोत जी ने जिनका नियुक्तिकरण आदेश जारी किया था। तो बहुत खुशी की बात है प्यारे साथियों, अब आप लोग जो है सरकारी कर्मचारी का दर्जा पा जाएंगे। पंचायत सहायक, मदरसा बोर्ड, ठेका प्रथा, जनता जल योजना, पैरा टीचर, यही सब विभाग है जिनका नियमितीकरण आदेश माननीय भजन लाल शर्मा जी ने दिया है। और किस कंडीशन पे दिया है दोस्तों, आईएएस पैटर्न को नहीं लिया गया है, लेकिन हाँ आप लोगों का अनुभव जरूर काउंट किया गया है। यानी अनुभव जो है आप लोगों का वो दस साल का होना जरूरी है, कंपलसरी है प्यारे साथियों। अगर आपका दस साल का अनुभव है तो एक लाख की लिस्ट में आप भी आएंगे। अगर आपका दस साल से एक भी दिन कम है तो आप लोगों को भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। भजन लाल शर्मा जी ने कहा है आप सबको भी जो है सम्मानजनक वेतन राजस्थान सरकार देने जा रही है। आप लोगों के मानदेय में तीस परसेंट की वृद्धि की गई है और साथ ही साथ चार परसेंट का डीए भी बढ़ाया गया है। तो उम्मीद करता हूँ मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद ही आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को दबा करके शेयर करिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय राजस्थान।